क्या आपको भी smart watch पर call nahi aa raha hai, यानी call ka notification आपको smart watch पर नहीं मिलता है, नहीं आता है। जैसे कि यहाँ पर दिख रहा होगा मेरे पास आ रहा है लेकिन आपके पास नहीं आ रहा है, जबकि आपका डिवाइस यानी आपका smart watch आपके फ़ोन से कनेक्टेड होता है फिर भी नहीं आ रहा है। तो आप आसानी से कैसे ठीक कर सकते हैं, आइए इस वीडियो में जानते हैं। सो इस वीडियो को पूरा देखिए। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, आपके smart watch में call ना आने का यानी call ka notification ना आने का दो कारण हो सकता है। पहला कारण में आपका डिवाइस यानी आपका smart watch आपके फ़ोन में इंस्टॉल ऐप से कनेक्ट ना हो। जैसे कि आपके सामने यहाँ पे दिख रहा होगा मेरे पास है फिट प्रो नाम का ऐप, आप यहाँ पर देख लेंगे। इस ऐप से मेरा डिवाइस अभी कनेक्ट नहीं है। मैं आपको दिखा देता हूँ notification पैनल को खींचने के बाद यहाँ पर दिख रहा होगा फिट प्रो और यहाँ पर शो करा होगा डिवाइस डिसकनेक्टेड। आप यहाँ पर देख लेंगे अभी डिवाइस कनेक्ट नहीं है। अगर कोई भी बंदा अभी call करता है तो मेरे इस फ़ोन में ही call आएगा, इसमें नहीं शो करेगा, notification हमें नहीं मिलेगा। तो मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, आपको यहाँ पर क्या करना है, ब्लूटूथ को आपको यहाँ पर ऑन करना है, यानी ब्लूटूथ को ऑन करके रखना है। ऑन करने के बाद आपका डिवाइस यहाँ पर कनेक्ट हो जाएगा। अगर आपका यहाँ पर कनेक्ट नहीं होता है तो आप कनेक्ट कर लेंगे। अगर आपका डिवाइस कनेक्टेड भी है और आपके पास call ka notification नहीं आता है, जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ, call करता हूँ तो देखिए यहाँ पे शो कर होगा आपके सामने बादशाह नाम का मेरे पास call आया है। call कोई भी आए लेकिन इसमें शो करना चाहिए, लेकिन यहाँ पर नहीं आ रहा है। आप यहाँ पर देख लेंगे कोई भी notification नहीं आ रहा है call का। इसे कैसे ठीक करते हैं आइए जानते हैं। आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको इस फोन को लेना है, जिस फोन में आपका ऐप इंस्टॉल है फिट प्रो, आप उस फोन को लेंगे। इसके बाद ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, आपके सामने शो करा होगा इस तरह से ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आ जाएगा होम और यहाँ पर आ जाएगा सेट और यहाँ पर शो करा होगा एक्सेस मांगता है डिवाइस का लोकेशन, तो आप यहाँ पर अलाउ दे देंगे। अलाउ देने के बाद यहाँ पर दिख रहा होगा होम और यहाँ पर सेट का ऑप्शन है, आपको सेट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख लेंगे कि आपका यहाँ पर डिवाइस कनेक्टेड है या नहीं। जैसे कि मेरा यहाँ पर दिख रहा होगा कनेक्टेड है। अगर आपका यहाँ पर कनेक्ट नहीं होगा तो आप यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा कनेक्ट करने का, कनेक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करके कनेक्ट कर लेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, आपके सामने शो करा होगा मैसेज पुश, आप यहाँ पर देख लेंगे। मैसेज पुश वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते हैं तो आपके सामने आ जाएगा यहाँ पर इस प्रकार से आप यहाँ पर देख लेंगे, जो कि यहाँ पर call ka notification चाहिए तो आपको यहाँ पर क्या करना है, इसे इनेबल करना होगा, जो कि कहता है कॉल्स रिमाइंड, तो आपको इस पर इनेबल करना होगा, इस पर क्लिक करना होगा। क्लिक करते ही इनेबल होने के लिए कहता है कि एग्री कीजिए। एग्री करते ही आपके सामने आ जाएगा इस तरह से। आप यहाँ पर अलाउ करेंगे, अलाउ करते ही फिर से अलाउ करेंगे और फिर से अलाउ करेंगे। अलाउ करते ही आपका यहाँ पर इनेबल हो जाता है। कॉल्स का notification आपके अब डिवाइस में आएगा, यानी आपके इस smart watch में call ka notification अब शो करेगा, call आएगा आपके smart watch में। मैं आपको दिखा देता हूँ, लाइव call करता हूँ।
तो हमने कॉल किया है तो कॉल आ चुका है आपके सामने और यहाँ पर शो करा होगा आपके हमारे इस वॉच में भी शो करा होगा, आप यहाँ पर देख लेंगे जो कि आपके सामने यहाँ पर दिख रहा होगा कॉल आया हुआ है। और यहाँ पर रिसीव भी कर सकता हूँ, रिसीव करना हो तो आप यहाँ पर इस तरह करेंगे, आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपका कॉल रिसीव हो जाता है। देखिए यहाँ पर कॉल को एंड करना है यानी कट करना है तो आप इस पर क्लिक करके कट करेंगे तो आपका कॉल कट जाएगा। इस तरह आप आसानी से अगर आपके पास कॉल का notification नहीं मिलता है smart watch में तो आप आसानी से ठीक कर सकते हैं। तो मैं आशा करता हूं कि आपको यह वीडियो बहुत ही पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो उस वीडियो को लाइक कर देना। चलिए फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, दीजिए इजाज़त। Thank you so much.